हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे। आज हम आपके लिए रीडिंग लेकर आए हैं कि message from the universe, की मैसेज यूनिवर्स का क्या है आपके लिए, वो हम देखेंगे, ठीक है। तो फिर चलिए शुरू हो जाते हैं, आपके लिए क्या मैसेज आ रहा है आज के लिए, ठीक है, आपकी लव लाइफ के लिए, आपके करियर के लिए क्या कुछ आ रहा है हम देखेंगे। और गाइज ये बहुत ही अच्छे मैसेज होते हैं, जो खाली अपनी लव लाइफ के बारे में ही सोचते रहते हैं उनको थोड़ा सा स्पिरिचुअल भी होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि जो मैसेज निकालती हूँ ना मैं, वो थोड़े से स्पिरिचुअल भी हैं ये, ठीक है। एक तो वॉइस ऑफ ट्रुथ, मतलब आपको स्ट्रांग बनना है, ठीक है, और स्ट्रांग बनकर खड़े रहना है और जो सच है उसी को बोलना है और अपने पर्पस पर ध्यान देना है। और ये कहा जा रहा है कि आपको फियर्स नहीं रखने हैं कि कोई क्या कहेगा, मैं ऐसे बोलूंगा तो ऐसे बोलूंगी तो, ठीक है, ऐसे नहीं सोचना है, आप जो सच है उसी को बोलिए, ये कहा जा रहा है। यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि गाइस कि आपको प्यार को चुनना है, आपको दूसरों को मदद करने के लिए आगे बढ़ना है, आपको दूसरों की हेल्प करनी चाहिए और आपको वो काम करना चाहिए जिसमें सभी का फायदा हो, ठीक है। यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि मास्टर बुद्धा के द्वारा कि अपनी अवेयरनेस को बढ़ाइए, गॉड से कनेक्ट होइए और जो आपकी इंट्यूशन आपको बताती है, मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपको गॉड की तरफ से एक गिफ्ट मिला हुआ है। आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग मुझे दिखाई दे रही है, कुछ मेरे व्यूअर्स की इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है। तो आपको ये कहा जा रहा है कि अपनी इनर वॉइस को सुनिए। यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि आप अपने पूरी पावर में आ जाइए, आपके अंदर जो आपकी इंट्यूशन आपको गाइड कर रही है उसी अकॉर्डिंग आप आगे बढ़िए। आपको जो इंटरनल गाइडेंस मिल रही है, जो यानी कि जो आपकी इंट्यूशन आपको बता रही है उसी के रास्ते पर आगे बढ़िए और क्लियर रहिए अपने विजन को लेकर के, अपने गोल को लेकर के क्लियर रहिए, ठीक है, और आगे बढ़ते जाइए, आपको जरूर सक्सेस मिलेगी, ठीक है। एक दो कार्ड और निकाल लेते हैं आपके लिए। अगर आप ऐसी रीडिंग चाहते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और खाली आप जो है दो मैसेज देख करके ही आप सेटिस्फाइड फील करते हैं तो वो बात अलग है। यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि आप अपनी कम्युनिटी से जुड़िए, जो आपकी कम्युनिटी है यानी कि स्पिरिचुअल पाथ पर आप हैं तो उनसे कनेक्ट होइए। आपको ये कहा जा रहा है कि आपको जो है अपने अंदर चेंज लाने चाहिए और थोड़ा कंपेयर करना चाहिए कि जिस ओल्ड पैटर्न से आप काम कर रहे हैं क्या वो आपके लिए सही है, आप जिस तरह से रह रहे हैं क्या वो सही है। आपको थोड़ा सा चेंज लेकर आना है अपने काम करने के तरीके में भी, और वो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। आप अपनी कम्युनिटी से जुड़ने की कोशिश कीजिए, डिवाइन से थोड़ा सा हेल्प मांगिए और जो आंसर आपको मिलता है उसके ऊपर ट्रस्ट करना सीखिए।
आपको जिस भी सब्जेक्ट में आप आगे बढ़ रहे हैं, जिस भी कैरियर में आप आगे बढ़ रहे हैं, उसमें थोड़ी सी जो है आपको अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करने की जरूरत है। ये कहा जा रहा है कि आपको दोबारा से उसी से जुड़ना है जिसमें पहले आप कभी काम करते थे, कोई स्कूल में जाते थे आप, कोई कॉलेज में प्रोफेसर थे, कुछ भी थे, जो भी काम करते थे, ठीक है, तो उससे फिर से कनेक्ट होइए और जिस भी काम को करना आपको अच्छा लगता है ना, उसी में ही अपने स्किल को पॉलिश करिए, ये कहा जा रहा है। यानी कि जैसे कोई टीचर है तो किसी सब्जेक्ट को लेकर के आपको ज्यादा इंटरेस्ट आता है तो उसी में ही अपनी स्किल्स को पॉलिश करिए, ठीक है, ये कहा जा रहा है। अभी आपकी लाइफ में आप मैजिशियन के पावर में हैं, आप जो चाहें वो मैनिफेस्ट कर सकते हैं, आपको उसमें सक्सेस मिलेगी, लेकिन ट्रस्ट करना होगा। जो भी आप करना चाहते हैं उसके ऊपर ट्रस्ट करिए और आगे बढ़िए। अभी आपके लिए बहुत ही बेटर टाइम आ रहा है, आप आगे बढ़िए। अभी वैसे भी सेशन जो है वो नया स्टार्ट होगा, तो आप आगे बढ़िए। किसी स्कूल को ज्वाइन करना चाहते हैं, किसी भी जॉब में, करियर में जाना चाहते हैं तो आप आगे बढ़िए, ये कहा जा रहा है। कॉन्फिडेंस के साथ में आगे बढ़िए, अपने लिए स्टैंड लेना सीखिए, अपने जो है कॉन्फिडेंस को बढ़ाइए और आगे बढ़िए, अपने जीवन में सक्सेस पाइए, ये कहा जा रहा है। विक्ट्री आपकी ही होगी, आपको सक्सेस मिलेगी, आपको पब्लिक रिकॉग्निशन मिलेगी, सक्सेस मिलेगी, आपका प्रमोशन होने के चांसेस दिखाई दे रहे हैं, आपको कोई अवार्ड मिल सकता है, आपको स्कॉलरशिप मिल सकती है अगर आप स्टूडेंट हैं तो, ठीक है। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि सक्सेस आपको ही मिलेगी। और बॉटम ऑफ द डेक है रिन्यूअल। अपने आप को पूरी तरह से बदल दीजिए, अभी पास्ट के ढर्रे को छोड़ दीजिए, एक नए रास्ते में आगे बढ़िए, सबको माफ करके आगे बढ़िए, ठीक है। न्यू डायरेक्शन में आप आगे बढ़िए, क्लैरिटी लेकर आइए और अपनी लाइफ पर्पस पर आगे बढ़िए। आपके दिल को पता है <clears throat> आपके दिल को पता है कि आपको क्या करना है, ये कहा जा रहा है, तो आप आगे बढ़िए। बहुत ही गुड न्यूज है आपके लिए कि अभी आपके लिए जो है आपको अपने सोल ट्राइब से कनेक्ट होना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए, ठीक है। अपने सोल के पर्पस को पूरा करना चाहिए। यहाँ पर मुझे किसी के सोल के पर्पस का ही यहाँ पर मुझे मैसेज मिल रहा है। कोई भी टीचिंग प्रोफेशन में आप जाना चाहते हैं तो आप आगे बढ़िए, ये कहा जा रहा है, क्योंकि जिनको भी मेरी रीडिंग्स रेजोनेट होती है मोस्टली मेरे व्यूवर्स का यही सोल पर्पस मुझे दिखाई दे रहा है, टीचिंग प्रोफेशन, ठीक है। टीचिंग प्रोफेशन हो सकता है, या फिर यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि गाइज कोई अगर आप जो है मेडिकल फील्ड से जुड़ रहे हैं तो उसमें भी आप आगे बढ़ सकते हैं, उसमें भी आपको सक्सेस मिलेगी, ठीक है। Thanks for watching, till next video, take care, bye bye.